Let's see another practical question. X Limited, X Limited export goods on 1st October 2020 to US for $100,000 due after 6 months. अब ये देखें कि आपने गुड्स एक्सपोर्ट की एक लाख डॉलर की यूएस को और पेमेंट जो है ना वो आनी है छः महीने के बाद। अब इसमें क्लियरली देखें, जब रिसीवेबल्स होते हैं, आप जब बेच दी चीज़ उसी वक्त डेबिट करना पड़ता है रिसीवेबल्स को और क्रेडिट कर देते हैं हम सेल्स को। अब इस केस में अगर पाकिस्तान से हम कर रहे हैं तो पाकिस्तान में तो रुपी में आपने रिकॉर्ड करना है रिसीवेबल को और सेल्स को। अब देखना ये कि किस रेट पर करना चाहिए। और फिर ये कि जब हमें पैसे आएंगे छः महीने के बाद, you never know कि उस वक्त रेट क्या हो और आज का रेट क्या है, तो इसको हम कैसे प्रोटेक्ट करेंगे? This is the question. Current rate is 125 rupees per one dollar, यानी अगर आज आप बेचते हैं और आज ही आपको पैसे मिलते हैं तो आपको पैसे मिलेंगे एक सौ पच्चीस रुपये पर डॉलर के हिसाब से। तो आप मल्टीप्लाई कर लें एक लाख को इससे, तो आपकी फ़िगर बन जाएगी। आप रिसीवेबल को डेबिट करें और सेल्स को क्रेडिट कर दें, बात ख़त्म हो जाएगी। लेकिन पैसे तो आने छः महीने के बाद। He approach a bank and ask for forward rate of 130 per dollar. अब यहाँ मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ कि बैंकिंग में ये जो हम एक्सपोर्ट करते हैं ये कैसे बैंक हमें फाइनेंसिंग करता है। यूजुअली बैंक जो है ना आपको आपकी एलसी ओपनिंग के वक्त अगर कंफर्म्ड एलसी है, कंफर्म का मतलब ये कि उसमें वो वापस गड़बड़ नहीं हो, रिवोक नहीं हो सकती, तो फिर आप बैंक आपको उसके केस पहले लोन दे देता है कि जी आप ये पैसे लें और अपना माल बनाकर एक्सपोर्ट कर दें। एक तो ये भी तरीका है, और एक ये तरीका है कि आपने एक्सपोर्ट कर दी, डॉक्यूमेंटेशन आपके पास आ गई, पेमेंट छः महीने के बाद ही मिलनी है आपको वहाँ से। अब क्वेश्चन ये है, क्या हम आज उस पैसे डॉलर्स को बैंक को बेच सकते हैं या आज के रेट पर हम उसको कन्वर्ट करवा लें बैंक से जाके? ये भी पॉसिबिलिटी है। तो अगर कन्वर्ट करा लेते तो उस दिन का जो रेट होगा उस रेट से आपको पैसे मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप इसको छः महीने के रेट का तय करना है तो फिर आपको कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा कि हमें छः महीने के बाद चाहिए पैसे, या छः महीने के बाद हमें डॉलर आएंगे तो हमें उस वक्त क्या पैसे मिलेंगे, क्योंकि रेट तो फ्लक्चुएट होगा। इसलिए हम पहले से ही बैंक के साथ तय कर रहे हैं कि जी आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट करें कि हमें छः महीने के बाद जो ये हमारा एक लाख डॉलर आएगा इसको हमें एक सौ तीस रुपये पर डॉलर के हिसाब से आप पेमेंट करेंगे। Now requirement simple है, देखें, what will be the accounting transactions based on following rates. अगर रेट आपका हो जाता है एक सौ अट्ठाईस तो क्या एंट्री बनेगी, और अगर रेट आपका हो जाता है एक सौ उनतीस तो क्या एंट्री बनेगी। अब इसमें थोड़ी सी बात समझने की है कि रेट कम हो रहा है, तो सेलर को फ़ायदा होगा कि नुकसान? ऑब्वियसली फ़ायदा होगा, क्यों कि बैंक आपको 130 देगा, बैंक को नुकसान हो जाएगा। हाँ, अगर रेट जो है वो बढ़ जाता है मार्केट में और आपको तो तीस ही एक सौ तीस ही मिलने, तो इसलिए आपको फिर जो है ना वो लॉस हो जाएगा। तो this is how we go negotiate with the bank कि जी हमें एक रेट दें छः महीने के बाद का, उस रेट पर हम आप अपने रिसीवेबल जो हैं आपको बेचेंगे या आपको वो डॉलर आएंगे तो हम आपको पे कर देंगे। Let's see the answer. देखिए, फर्स्ट ट्रांजैक्शन जो है अकाउंट रिसीवेबल करंट रेट पर, मैंने जैसे कहा ना कि हमने पाक रुपी में ही इसको ट्रांसलेट करके लिखना है, ये नहीं है कि छः महीने के रेट पर कर देंगे, नो, आपने पाक रुपी में इसको ट्रांसलेट करना है और सेल्स को आपने क्रेडिट कर देना है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और भी है कि हम अपने ये जो रिसीवेबल्स हैं इनको टेक्निकली एक वर्ड यूज़ करते हैं, फैक्टरिंग। फैक्टरिंग कि आप ये बेच देते हैं इन शुरू ही में कि जी जब देर is chance ना कि बैड डेट्स भी तो हो सकते हैं, तो आप एक सेल कर देते हैं इन एडवांस में और उसके अगेंस्ट आपको पैसे मिल जाते हैं। लेकिन याद रखें कि जो फैक्टर होता है जिसने आपके ये ख़रीदने हैं वो आपको हंड्रेड परसेंट पेमेंट कभी भी नहीं करेगा, वो आपको सिर्फ एट्टी परसेंट के करीब पेमेंट कर देगा और ट्वेंटी परसेंट जो है ट्वेंटी परसेंट जो है वो आपको नहीं देगा। तो टेक्निकली बैंक आपको वो एट्टी परसेंट एडवांस कर रहा है, लोन दे रहा है। जब वो आपके पैसे आएंगे तो आप को एडजस्ट करके लोन का इंटरेस्ट और प्लस जो लोन आपने लिया है पैसे आपको वापस कर देगा। अब इसमें क्वेश्चन रह जाता है कि आ, क्या आप अस्सी परसेंट रिसीवेबल उसको दे रहे हैं? नहीं, आपको हंड्रेड परसेंट रिसीवेबल उसको देना है, कलेक्शन भी उसकी जिम्मेदारी है, सब कुछ है। लेकिन जब आप कलेक्शन की जिम्मेदारी उस पर डालते हैं तो फिर उसकी कॉस्ट भी पड़ती है, वो कॉस्ट बैंक बेयर करेगा, लेकिन आपके साथ वो तय कर लेगा कि आपको इस पर रेट क्या देना है। क्वेश्चन है कि अगर आप उस रिसीवेबल में कोई बैड डेट्स हो जाते हैं, देर इज़ पॉसिबिलिटी ना, देखना लोकल में तो खैर पॉसिबल है, ये होता है लॉसेज हो जाते हैं, लेकिन एक्सपोर्ट में भी पॉसिबल है कि आपकी कंसाइनमेंट ठीक तरीके से नहीं पहुंची इसलिए हम आपको इतनी पेमेंट नहीं करते, तो then there is a risk. तो उस सूरत में क्या होता है कि who will bear the bad debts, again contract होगा फैक्टर के साथ, अकॉर्डिंगली वो बैड डेट्स जो है ना वो शेयर होंगे। अगर वो कहता है जी हम शेयर करेंगे, बैंक कहता है हम शेयर करेंगे, तो बैंक ऑब्वियसली आपसे जो वो लोन दिया उस पर रेट ऑफ मार्कअप बढ़ा देगा। लेकिन अगर बैड डेट्स आपके ज़िम्मा पड़ते हैं तो आपको वो नेट की फिगर पे करेगा, बैड डेट्स आपको खुद से सफ़र करना पड़ेंगे। तो this is how receivables are going to be manage, risk manage करना।
अब देखिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को इसमें जो चेंज आई है रेट्स में एक सौ अट्ठाईस का हो गया। तो आप रिसीवेबल्स जो हैं तीन यानी एक लाख को, इसका फिगर देखें नीचे जो दी हुई है मैंने कि तीन रुपये का फ़र्क जो पड़ा है एक सौ अट्ठाईस और एक सौ पच्चीस का जो डिफरेंस है वो आप अपने रिसीवेबल बुक कर लें, क्योंकि हेज किया हुआ है ना कि आपको तो एक सौ तीस ही मिलना है, तो इसलिए आप अपने ये तीन रुपये एक्स्ट्रा जो आपको आने हैं करंट रेट से वो आप फिर बुक कर लेंगे, रिसीवेबल को बुक कर लें और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को क्रेडिट कर लें, ये आपकी एंट्री कंप्लीट हो जाती है। अच्छा, अगर किसी वजह से लेट से कि रेट जो है वो एक सौ तीस से ज़्यादा हो जाता है तो फिर एंट्री रिवर्स करना पड़ेगी आप, क्योंकि इसलिए फिर आपको वहाँ पर फ़ायदा नहीं, नुकसान हो रहा है, इन्वेंट्री को कम करना पड़ेगा, सॉरी रिसीवेबल्स को कम करना पड़ेगा। अच्छा, अब जब आपको पैसे आएंगे तो देखिए आपके पास पैसे एक सौ तीस के हिसाब से आ रहे हैं, तो आप डेबिट करेंगे कैश डेबिट और अकाउंट रिसीवेबल क्रेडिट। ये फिगर जो है कैसे आई है देखें कि बारह लाख पचास twelve point five million plus three, तो ये थर्टीन पॉइंट फाइव और ये total thirty thirteen twelve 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 million eight hundred रुपये आपके पास थर्टीन मिलियन आए, तो आपको एक तरह का गेन हो गया सौ रुपये का। अच्छा, इसमें अगेन अगर फ़र्ज़ करें कि आपको डॉलर का रेट चेंज आ जाता है, मसलन फ़र्ज़ करें एक सौ अट्ठाईस की बजाय एक सौ उनतीस का हो जाता है, तो फिर आपको एक लाख रुपए का गेन होगा, क्योंकि एक रुपया चेंज आई है आपकी उसमें, तो फिर आपको एक लाख रुपए का गेन होगा। ये थर्टी फर्स्ट मार्च को जब आपको पैसे मिलेंगे तो आप एक तीस एक सौ तीस रुपये के हिसाब से आएंगे, तो आप थर्टीन मिलियन से अपना कैश डेबिट करें और अकाउंट रिसीवेबल की फ़िगर जो है आपकी वो बारह पाँच प्लस तीन बारह आठ सौ और गेन इसमें जो है आपका दो लाख का हो जाएगा। हाँ, अगर फ़र्ज़ करें ये कम हो जाता है रेट, यानी और कम हो जाता है, तो अकॉर्डिंगली आपको फ़ायदा बढ़ता चला जाएगा। लेकिन अगर रेट बढ़ जाता है तो फिर आपको नुकसान होना शुरू हो जाएगा, तो फिर एंट्री रिवर्स होती चली जाएगी। तो that is how basically we protect our receivables. Thank you very much.